हेलो एवरीवन, सो आज हम NCERT क्लास टेंथ का topic nutrition in human being start करने जा रहे हैं एंड हम लाइन बाय लाइन देखेंगे। लेकिन उससे पहले हम हर एक पार्ट को, जो हर एक पार्ट है हमारा alimentary canal का, उसको इन ब्रीफ इन शॉर्ट देख लेंगे अच्छे से क्या वर्क होता है, क्या फंक्शन है उसका। Because NCERT में हर चीज़ मेंशन नहीं किया गया है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग अपनी NCERT मूव करेंगे एंड हम हर एक चीज़ को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, हर एक चीज़ को, ठीक है। सो हम हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो देखिए देखिए हम फूड को इनटेक कहाँ से करते हैं, अपने माउथ से। एंड माउथ से होते हुए ये इसोफेगस के थ्रू आपका जाता है कहाँ, स्टमक में जाता है। ओके, तो आपके माउथ में एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, उसको सलाइवरी ग्लैंड बोलते हैं हम लोग। एंड वो सलाइवरी ग्लैंड वो क्या करता है, वो सिक्रेट करता है सलाइवा को। एंड सलाइवा में एक एंजाइम प्रेजेंट होता है, उसको बोलते हैं सलाइवरी अमाइलेज बोलते हैं। एंड यही जो सलाइवरी अमाइलेज है ये क्या करता है, स्टार्च को ब्रोक डाउन करता है, किसमें, शुगर में करता है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, आप इसको वापस एक बार पढ़ लेंगे। क्या सलाइवरी ग्लैंड हमारे माउथ में प्रेजेंट होता है, वो क्या, वो, वो सिक्रिएट करते हैं, वो सलाइवा को सिक्रिएट करता है। सलाइवा में एक अमाइलेज प्रेजेंट होता है, उसको क्या बोलते हैं, सलाइवरी अमाइलेज बोलते हैं, ठीक है। और जो सलाइवरी अमाइलेज होता है वो क्या करता है, वो स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करता है, I mean broke down करता है। एंड एंजाइम होता क्या है, एंजाइम वो होता है जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को सिंपल सब्सटेंस में ब्रोक डाउन कर दे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंजाइम बोलते हैं। तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो देखिए खाना अपने माउथ में ले लिया, ऑस्कोफेगस के थ्रू होते होते अब स्टमक में आ गया आपका खाना, ठीक है। तो अब हम लोग स्टमक के पार्ट्स को देखेंगे एंड उसके बाद हम इसके फंक्शंस को, फंक्शंस पे मूव करेंगे। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टमक के ऊपर वाले पार्ट को क्या बोलते हैं, कार्डिया बोलते हैं, नीचे वाले पार्ट को बोलते हैं पाइलोरस बोलते हैं। अगर यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछता है इसोफेगस स्टमक के किस पार्ट से कनेक्ट होता है, तो वो होता है कार्डिया के थ्रू। एंड अगर यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछता है, देखिए the opening of stomach into small intestine is called pylorus, तो इसका आंसर जाएगा पाइलोरियस। तो आप ये दो नाम को याद रखेंगे, ये आपका सीडीएस 2009 में पूछा गया हुआ है, कार्डिया एंड पाइलोरस। अब हम इसके फंक्शन से मूव करते हैं। ओके, देखिए जो गैस्ट्रिक ग्लैंड होता है वो स्टमक के वॉल पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये स्टमक के वॉल पे प्रेजेंट होता है एंड इसमें से क्या रिलीज होता है, इसमें से एचसीएल रिलीज होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज होता है। एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फंक्शन क्या है, ये काम क्या करता है, ये एक एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है किसको, पेप्सिन को, कि वो किस पे अच्छे से वर्क कर सके, फूड पे वर्क कर सके। फर्स्ट पॉइंट ये हो गया एचसीएल का फंक्शन। एंड सेकंड ये हो गया, जो भी हम लोग फूड इंटेक करते हैं वो एचसीएल जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है वो जो बैक्टीरिया उसमें प्रेजेंट होते हैं उसको किल कर देता है। पहला एचसीएल का काम क्या है, पहला ये काम है एक एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है, किसको, पेप्सिन को प्रोवाइड करता है। एंड जो बैक्टीरिया होते हैं जो कि हम अपने फूड्स के थ्रू आए हुए होते हैं उसको किल कर देता है। ओके, एंड वही अगर एचसीएल हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाता है, अगर एचसीएल हमारे बॉडी में इंक्रीज हो जाता है तभी हमको एसिडिटी होने लगती है। तब हम लोग क्या लेते हैं, तब हम लोग मिल्क ऑफ मैग्नीशियम लेते हैं लाइक इनो।
ठीक है। देखिए अभी आप सोच रहे होंगे जब ये एचसीएल एसिडिक इतना होता है, वो भी हमारे हमारे स्टमक में रिलीज हो रहा है, तो ये स्टमक को इफेक्ट क्यों नहीं करता है, लाइक हमें इससे प्रॉब्लम क्यों नहीं होती है? Because of mucus. Mucus क्या करता है, ये प्रिवेंट करता है हमारे स्टमक को किससे, एसिड की उस पर रिएक्ट ना कर सके, हमें इफेक्ट ना कर सके एसिड। तो म्यूकस का क्या, क्या काम है, हमें प्रिवेंट करना किससे, एसिडिक से प्रिवेंट करना, ठीक है। उसके बाद देखिए पेप्सिन। पेप्सिन क्या है, पेप्सिन एक प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है, ठीक है। आप याद रखेंगे स्टमक में क्या पाया जाता है, पेप्सिन पाया जाता है। पेप्सिन क्या है, ये प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है। अब आप इसको याद कैसे करेंगे, क्योंकि पता है आपका जब आप स्मॉल इंटेस्टाइन पढ़ेंगे तब वहां पे भी आपको मिलता है एक एंजाइम मिलता है जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। देखिए आप स्टमक से याद रखिए, स्टमक क्या बोलते हैं हम लोग, पेट बोलते हैं, पेट, ठीक है। पेट से में क्या पाया जाता है, पेप्सिन पाया जाता है। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। तो triple P, P P P, पेट, प्रोटीन एंड पेप्सिन। तो आप इसको ऐसे याद कर लेंगे। एंड रीनिन क्या होता है, ये याद रखिएगा, ये मिल्क को जो हम लोग मिल्क इंटेक करते हैं उसको क्या कर्ड में कन्वर्ट करता है, ये भी आपका पी वाई क्यू है। तो आप देख लेंगे रीनिन क्या करता है, ये मिल्क को किसमें कन्वर्ट करता है, कर्ड में कन्वर्ट करता है। तो I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा। सो अब हम मूव कर रहे हैं अपने किसमें, स्मॉल इंटेस्टाइन पे मूव कर रहे हैं, ओके। देखिए स्टमक के तीन पार्ट होते हैं, ड्यूडेनम, जेजुनम एंड इलियम। वापस रिपीट कर रहा हूं, क्या तीन पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन के, डेडुनम, जेजुनम एंड इलियम। इसी के बेसिस पे सीएसई में क्वेश्चन आया हुआ था 2007 में, which of the following is a current sequence in the order of decreasing length of three structure part given below of small intestine in human body. तो इसका आंसर आ जाएगा आपका 4, ileum, jejunum and duodenum, okay. तो I hope आपका क्लियर हो गया होगा। तो आप क्योंकि देखिए यूपीएससी अब खुद को अपडेट कर रहा है, तो अगर इसने सीएसई में क्वेश्चन पूछा गया है तो आपका CDS and CAPF में इजीली पूछ सकता है, ओके। सो अब हम यहाँ मेन पार्ट में पहुंचते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन कैसे इसका फंक्शन है और क्या वर्क करता है ये, ओके। देखिए जब स्टमक में फूड था ना हमारा, तो ये क्या एसिडिक हो गया था हमारा फूड। और ये चीज हमेशा याद रखिएगा, अगर फूड एसिडिक है तो पेनक्रियास के जो एंजाइम्स होते हैं वो पेनक्रियास उसके ऊपर रिलीज नहीं करेगा, तो वो ब्रेक डाउन नहीं होंगे, ठीक है। मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, स्टमक में क्या एचसीएल रहता है वो हमारे फूड को क्या, अ, हमारे एसिडिक बना देता है, और हमारे अगर फूड एसिडिक है तो पेनक्रियास उस पर अपने एंजाइम्स को रिलीज नहीं करेंगे। तो इसीलिए यहाँ पे लीवर का काम यहाँ पे आ जाता है। लीवर क्या बनाता है, लीवर आपका बनाता है बाइल जूस बनाता है। एंड बाइल जूस स्टोर कहाँ होता है, वो गाल ब्लैडर में स्टोर होता है। सबसे पहला क्वेश्चन यही बनता है कि बाइल जूस को प्रोड्यूस कौन करता है, लीवर करता है। स्टोर कहाँ होता है, गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। तो यही जो बाइल जूस होता है ना, बाइल जूस ही आपका जो ये एसिडिक जो फूड होता है उसको क्या बेसिक कर देता है।
जो एसिडिक फ़ूड स्टमक से आ रहा होता है ना, यहाँ से आ रहा होता है एसिडिक फ़ूड, वही बाइल जूस उसको क्या बेसिक कर देता है। देन जब वो बेस हो जाता है, अल्कलाइन हो जाता है, तब अब उसके पेनक्रियाज के जो एंजाइम रिलीज करता है तब उस पर वो अच्छे से वर्क करते हैं। ओके, देखिए पहला काम क्या है बाइल जूस का, ये जो एसिडिक फ़ूड रहता है उसको अल्कलाइन करता है। एंड सेकंड काम ये होता है जो भी फैट होते हैं वो बड़े-बड़े मतलब पार्ट्स में आते हैं, बड़े-बड़े ग्लोब्यूल्स में आते हैं, उसको छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट करता है कि ये जो पेनक्रियास की जो भी एंजाइम निकलते हैं वो उस पर एफिशिएंटली वर्क कर सकें। पहला काम क्या हो गया, एसिडिक फूड को क्या करता है, अल्कलाइन करता है। सेकंड काम हो गया बाइल जूस का, फैट को कन्वर्ट करता है छोटे छोटे पार्ट्स में। ठीक है, अब हम पेनक्रियास को देखेंगे। सबसे पहले पेनक्रियास क्या एक मिक्स ग्लैंड है। ओके, देखिए पेनक्रियास में तीन एंजाइम पाए जाते हैं, लाइपेज, अमाइलेज एंड ट्रिप्सिन। देखिए आपका NCERT में अमाइलेज गिवन नहीं है, लेकिन आपसे यूपीएससी अगर क्वेश्चन पूछता है पेनक्रियास से कौन-कौन से एंजाइम रिलीज होते हैं, तो ऑप्शन में आपको अमाइलेज भी दिया रहता है, अमाइलेज आंसर राइट होता है। ठीक है, तो आप इसको याद रखेंगे। पेनक्रियास में तीन एंजाइम होते हैं, lipase, amylase and trypsin. Lipase क्या करता है, ये फैट को ब्रोक डाउन करता है, अमाइलेज स्टार्च को करता है, ट्रिप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को करता है। जब हम लोगों ने स्टमक पढ़ा था तो वहां भी कोई एक एंजाइम प्रोटीन को ब्रोक डाउन कर रहा था, वो कौन सा था, कैसे याद किया था हमने, पी से पेट, पी से प्रोटीन, एंड उसको प्रोटीन को कौन ब्रेक डाउन कर रहा था, पेप्सिन। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लेंगे। एंड सेकेंड थिंग आप ये याद कर लेंगे, देखिए अमाइलेज हमने दो बार पढ़ा हुआ है। एक बार जब हम लोग ने माउथ को पढ़ा था तो वहां पे सलाइवरी अमाइलेज था, ठीक है, तो यहाँ पे भी एक पेनक्रियाज में अमाइलेज सेम वर्क होता है, लेकिन इसको पेनक्रियाटिक अमाइलेज बोलते हैं। जैसे कि अगर यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछता है which of the following is the first enzyme to mix with food in the digestion, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, अमाइलेज, क्योंकि सबसे पहले अमाइलेज मिक्स हो रहा था। लेकिन अगर ऑप्शन में आपको दिया रहा salivary amylase and pancreatic amylase, तो रहेगा आपका क्या आ जाएगा आंसर, सलाइवरी अमाइलेज हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एंड देखिए मैंने क्या बताया आपको, पेनक्रियास क्या होता है कि मिक्स ग्लैंड होता है, ठीक है, इसमें से hormone as well as enzyme दोनों के दोनों ये रिलीज करता है, तो आप इसको भी याद रखेंगे। एंड सेकेंड क्वेश्चन यूपीएससी आपसे ऐसे फ्रेम कर सकता है, which part of the alimentary canal in human being receive secretion of liver and pancreas through a common duct. अब देखिए यहाँ पे आपको पता है लीवर एंड पेनक्रिया, लीवर यहाँ है, पेनक्रियाज आपका यहाँ है, सेक्रेशन दोनों यहीं से कर रहे हैं, तो आएगा तो स्मॉल इंटेस्टाइन में, लेकिन अगर ऑप्शन में आपको स्मॉल इंटेस्टाइन ना दिया रहे तो आपको देखिए पार्ट दिया गया है जो आपको मैंने पढ़ाया हुआ है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सेकेंड ड्यूडेनम। ओके, अब देखिए सबसे पहले हमारा फूड क्या था, एसिडिक था, उसको लीवर क्या कर दिया, बेसिक कर दिया, अल्कलाइन कर दिया। उसके बाद जब ये हो जाता है उसके बाद पेनक्रियाज अपने एंजाइम को रिलीज करता है एलएटी को। उसके बाद ये सारे जो एंजाइम होते हैं ये उस पर फूड पे अच्छे से वर्क करते हैं, उसको ब्रोक डाउन करते हैं, जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होते हैं उसको सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट करते हैं। देन उसके बाद ये यहाँ होते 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 आपका कहाँ आता है, ये लास्ट पार्ट में आता है, ठीक है। अब लास्ट पार्ट का क्या वर्क होता है, अब देखिए जो इलियम होता है ना, यहीं पे बहुत सारे विलाइस प्रेजेंट होते हैं। एंड विलाइस कैसे होते हैं आपके, ऐसे दिखते हैं, ठीक है, छोटे छोटे हेयर टाइप के होते हैं, ऐसे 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 ऐसे। तो ये यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। अब इनका अब इनका क्या काम होता है? विलाय फ़ूड में से सारे न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। ओके, याद रखिएगा विलाय होता है, ये फ़ूड में सारे न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेता है एंड एक सरफेस प्रोवाइड करता है, बड़ा सरफेस प्रोवाइड करता है कि अच्छे से सब कुछ क्या हो जाए, एब्जॉर्ब हो जाए। एंड थ्रू ब्लड वेसल ये आपके हर एक बॉडी के हर एक पार्ट में पहुँचा के आपके टिश्यू में पहुंचाता है कि न्यू टिश्यूज बन सके, जो पुराने हैं उसको रिपेयर कर सके। इसके थ्रू सारे न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेता है। फूड यहाँ पे आ गया, विलाई क्या किया, आपके सारे न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है। तो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का यहाँ पे खत्म होता है। नाम स्मॉल इंटेस्टाइन है लेकिन सबसे लार्ज होता है, आप देख रहे हैं ऐसे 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 पूरा यहाँ तक गया। सबसे लार्ज कौन है, ये है। एंड याद रखिएगा कंप्लीट डाइजेशन कहाँ होता है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जितने भी फूड आया था आप में, यहाँ से वो पूरा न्यूट्रिशन क्या विलाय आपका एब्जॉर्ब कर लिया है। ओके, जब तक आपका फूड एसिडिक है तब तक पेनक्रियाज उस पर अपने एंजाइम को रिलीज नहीं करता है, इसीलिए ही जब लीवर उसको बेसिक कर देता है तब वो पेनक्रियाज अपने एंजाइम को रिलीज करता है। हमेशा याद रखिएगा ये सबसे लास्ट में आता है। पहले फूड आया, यहाँ से लीवर अपना अब जूस को, बाइल जूस को यहाँ पे रिलीज किया, वो एसिडिक फूड को बेस में कन्वर्ट कर दिया, फिर पेनक्रियाज उस पर क्या कर दिया, उस पर फिर अपने सारे एलएटी को वो रिलीज कर दिया, फिर उस पर सारे वर्क आगे प्रोसेस होते रहते हैं। तो अब हम यहाँ देखते हैं किसको, ये आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है क्या, स्मॉल इंटेस्टाइन। आई होप मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर दिया है। अब हम देखेंगे लार्ज इंटेस्टाइन को, ठीक है। देखिए यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाय प्रेजेंट होता है। अब ये भी याद रखिएगा विलाय किसका पार्ट है, ये आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। तो यहाँ पे विलाय ने आपका क्या किया, सारे सारे फूड में से न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लिया। अब क्या बचा है, अब सिर्फ आपकी जो फूड है, जो वेस्ट प्रोडक्ट है, उसमें सिर्फ वाटर बचा हुआ है। तो जो वाटर को एब्जॉर्प्शन का काम होता है ना, ये करता है आपका कौन करता है, ये आपका करता है लार्ज इंटेस्टाइन करता है। ओके, सो वाटर एब्जॉर्ब कौन करेगा फूड में से, लार्ज इंटेस्टाइन करेगा। वाटर को एब्जॉर्ब करने के बाद जो थ्रू थ्रू एनएस ये सारे के सारे वेस्ट प्रोडक्ट आपके रिलीज हो जाते हैं। ओके, एंड यूपीएससी आपसे ये भी क्वेश्चन पूछता है अपेंडिक्स किसका पार्ट होता है, तो याद रखिएगा अपेंडिक्स किसका पार्ट है, ये लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट होता है। ओके, तो आप ये देखिए विलाई का इमेज ऐसा होता है, ऐसा ऐसा होता है। विलाई किसमें प्रेजेंट होता है, ये आपका होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है। इसका काम क्या होता है, जितने भी हम लोग ने फूड लिए हैं, फूड के ब्रोक डाउन हो गया सारा फूड, सब कुछ यहाँ से स्टमक से रिलीज हुआ है, यहाँ जितने ब्रोक डाउन हुए हैं इसमें जितने भी न्यूट्रिशन है सब कुछ एब्जॉर्ब करने का एंड थ्रू ब्लड वेसल आपके हर एक बॉडी के पार्ट में, सेल में और टिश्यूज में ये पहुंचा देता है, इसके थ्रू पहुंच जाते हैं। ओके, सो अब हम मूव करते हैं हमारे NCERT के टॉपिक पे। सो आई होप आप सबने हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया होगा, बिकॉज ये एक छोटा सा वीडियो बनाने में बहुत टाइम एंड बहुत एफर्ट्स लगते हैं। ओके, तो अब हम मूव करते हैं हमारे NCERT को पे लाइन बाय लाइन। तो देखिए अब देखते हैं हम।
देखिए the alimentary canal is basically a long tube extending from mouth to anus. देखिए जो माउथ से लेके एनस तक पूरा ये क्या है, alimentary canal है। और जो हर एक इसका जैसे स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, ये मतलब alimentary canal के अलग अलग पार्ट होते हैं और अलग अलग पार्ट के अलग अलग फंक्शन होते हैं। देखिए ये रहा, the tube has a different part, various region are specialized to perform different functions. मैंने आपको बोला हर एक अलग अलग पार्ट के अलग अलग फंक्शंस होते हैं। देखिए ये आपका मेन डाइजेशन पता है यहाँ से स्टार्ट होता है, उसके पहले जब आप पढ़ेंगे खुद समझ जाएंगे। हाँ, इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है वो आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि the saliva contain an amylase. ठीक है, मैंने आपको पहले बोला सलाइवा क्या कंटेन करता है, अमाइलेज कंटेन करता है, उसको क्या बोलते हैं, सलाइवरी अमाइलेज बोलते हैं। और ये क्या ब्रोक डाउन करता है, स्टार्च को। क्या है ये, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, किसमें, सिंपल शुगर में करता है। मैं वापस से रिपीट कर दे रहा हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। सलाइवा क्या कंटेन करता है, एंजाइम को कंटेन करता है, उसको क्या बोलते हैं, सलाइवरी अमाइलेज बोलते हैं। सलाइवरी अमाइलेज ब्रोक डाउन करता है किसको, ब्रेक डाउन करता है स्टार्च को। स्टार्च को किसमें, सिंपल शुगर में ब्रेक डाउन करता है। ओके, एंड ये एंजाइम क्या होता है, एंजाइम वो होता है जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को सिंपल में ब्रोक डाउन करे। जैसे कि ये कर रहा है, स्टार्च क्या है, एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, उसको सिंपल में कर रहा है, तो कौन, एंजाइम करेगा। ओके, देखिए यहाँ पे ना पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट दिया गया है, मतलब हर जगह पूरे यहाँ से स्टार्ट होते हैं, यहाँ यहाँ ना किसमें जाता है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट में होते हुए जाता है। तो ये होता क्या है, जब हम लोग फूड इंटेक करते हैं ना तो ये कंटिन्यू फ्लो नहीं करता है, ये छोटे छोटे पार्ट में फ्लो करता है, ऐसे ऐसे टूट के। ठीक है, तो इसी तरह ये पूरा यहाँ पे जाता है, पूरा यहाँ आपका माउथ से स्टार्ट होते हुए एनस तक ऐसे ही मूवमेंट करता है, तो इसको बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बोलते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब हम हमारा स्टार्ट करते हैं the digestion. The digestion in a stomach is taken care by gastric gland present in the wall of stomach. देखिए स्टमक हो गया आपका, यहाँ पे क्या गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, एंड these release, ये जो ग्लैंड होते हैं रिलीज करते हैं क्या, हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज करते हैं, protein digestive enzyme called pepsin, मैंने आपको बताया था, एंड म्यूकस। ठीक है, एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता क्या है, the hydrochloric acid create an acidic medium. देखिए मैंने वो आपको बताया था ना, हाइड्रोक्लोरिक क्या क्रिएट करता है, एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है कि ये जो एंजाइम पेप्सिन है वो उस पर अच्छे से वर्क कर सके। ठीक है, वापस रिपीट कर देता हूं, the hydrochloric acid create an acidic medium which facilitate the action of the enzyme pepsin. Hydrochloric, hydrochloric acid create करता है एसिडिक मीडियम को कि जो पेप्सिन जो एंजाइम है ना पेप्सिन, ये उस पर अच्छे से काम कर सके। ओके, किस पे, फूड पे कर सके। एंड पेप्सिन क्या है, पेप्सिन क्या है, प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है। मैं आपको बताया था ना, P P P, pet protein and pepsin. ठीक है, एंड देखिए म्यूकस का क्या काम होता है, म्यूकस प्रोटेक्ट करता है lining of the stomach from the action of acid under normal condition. देखिए जब मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है स्टमक में क्या होता है, एसिड बहुत रिलीज होता है एचसीएल, तो वो हमारे स्टमक को इफेक्ट ना कर दे, इसलिए वहां पे म्यूकस प्रेजेंट होता है, वो हमें प्रिवेंट करता है एसिड से। ओके, तो अब हमारा आगे देखते हैं।
The exit of food from the stomach is regulated by the sphincter muscle which release it in small amount into small intestine. अब देखिए हमारा फूड कहाँ, हमारा फूड स्टमक में है एंड ये कहाँ जा रहा है, अब जा रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। यहाँ पे सारा उसका प्रोसेस हो चुका है। तो इसको कौन सी मसल, पहला क्वेश्चन है कौन सी मसल रेगुलेट करेगी, ये रेगुलेट करती है स्प्लेंचल मसल, इसको रेगुलेट करती है। और ये भी ये रेगुलेट करती है कि कितने अमाउंट में फूड यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। लाइक देखिए स्मॉल स्मॉल अमाउंट में ये भेजते हैं, ना कि डायरेक्टली सारा फ्लो करते हैं ये लोग। लाइक छोटे अमाउंट में स्टमक से ये जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, कौन रेगुलेट करता है, स्प्लेंचल मसल इसको रेगुलेट करती है। Okay, from the stomach the food now enter the small intestine. अब देखिए स्टमक से कहाँ हमारा फूड कहाँ आ गया, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में आ गया। नाम स्मॉल है लेकिन सबसे लार्ज होता है, हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। ये इसी साल का साल तक पीवाईक्यू है। ओके, तो अब हम आगे देखते हैं। This is the longest part of alimentary canal. जैसे मैंने आपको बताया नाम स्मॉल है लेकिन क्या ये लॉन्गेस्ट पार्ट है किसका, alimentary canal का। अब देखिए the length of a small intestine differs in various animal depending on the food they eat. अब देखिए ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है डिफर करता है, मतलब हर एनिमल में अलग अलग होता है, क्यों, उनकी जो फूड खाते हैं उसके वजह से। जैसे कि हार्बीवोरस एंड कार्निवोरस। देखिए मैं आपको सबसे इजी बताऊं, आप खुद इमेजिन कीजिए, जो हार्बीवोरस होते हैं वो घास खाते हैं, ठीक, जैसे गाय हो गई, अब गाय को देखे होंगे दिन में फोर टू फाइव टाइम वो आराम से घास खा सकती है। ऑफकोर्स इतना ज़्यादा घास खाएगी उसमें क्या सेलुलोज होता है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए टाइम लगता है, और इतना ज़्यादा खा रही है तो कहाँ रुकेगा, क्योंकि फूड तो यहीं ऑब्जर्व होता है ना, तो कहाँ रुकता है ये, रुकता तो आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में है, लेकिन ये क्या होता है, ये सबसे लॉन्गर होता है किसमें, हार्बीवोरस में, क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं। अगर उसी कंपेयर में देखा जाए कार्निवोरस, अब समझ लीजिए कोई टाइगर है, ठीक है, टाइगर एक दिन में कितना मीट खाएगा, इतना खाएगा। एक समझ लो टाइगर एक हिरन को मारता है, ठीक है, अब वो हिरन में से ना दो टाइगर खा सकते हैं, वो लोग ज़्यादा मीट नहीं खाते हैं, वैसे मीट एक स्टेबल फूड होता है, ठीक है, तो इसलिए उनका शॉर्टर स्मॉल इंटेस्टाइन होता है। ओके, देखिए herbivorous need a longer small intestine to allow the cellulose to be digest. Herbivorous घास खाते हैं तो इसलिए उनको लॉन्गर स्मॉल इंटेस्टाइन चाहिए क्योंकि वो सेलुलोज को डाइजेस्ट कर सके। उसी कंपेयर में जो मीट होता है वो इजी होता है क्या डाइजेस्ट कर सकता है, मीट बहुत इजीली डाइजेस्ट हो सकता है, तो इसलिए carnivorous like tiger have a short small intestine. I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे देखते हैं। The small intestine is the site of complete digestion of carbohydrate, protein and fat. देखिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। अब आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है which of the following alimentary canal is the site of complete digestion of carbohydrate, protein and fat. तो आपका क्या हो जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन, because यहाँ जो विलाई होती है ये क्या एब्जॉर्ब कर लेती है, आपका सारा न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर लेती है। तो मोस्टली क्या होता है, सारा यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, कंप्लीट डाइजेशन बोलते हैं इसको। इस पार्ट को बोलते हैं कंप्लीट डाइजेशन, हम लोग बोलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन को बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ना, ये रिसीव करता है secretion of the liver and pancreas for this purpose.
The food coming from the stomach is acidic and has to made alkaline. अब देखिए मैंने आपको पहले बताया था जो फूड आ रहा है स्टमक से वो क्या होता है, वो एसिडिक होता है, उसको अल्कलाइन बनाना पड़ता है। अल्कलाइन क्यों? For the pancreatic enzyme to act. जो फूड आ रहा है एसिडिक है, जब वो क्या बनेगा, अल्कलाइन बनेगा, मतलब बेस बनेगा, तभी जो पेनक्रिया के जो एंजाइम्स होते हैं ना उस पर एक्ट कर सकते हैं, नहीं तो वो नहीं करेंगे। इसीलिए यहाँ पे जो लीवर होता है वो बाइल जूस बनाता है एंड गॉल ब्लैडर उसको रिलीज करता है, स्टोर करके रखता है, रिलीज करता है कि जो एसिडिक फूड है वो बेस हो जाए, फिर पेनक्रियाट उस पर एक्ट कर सके इजिली। बाइल जूस का दो काम होता है, एक तो वो अल्कलाइन बनाता है, सेकंड काम क्या करता है, fat are present in the intestine in the form of large globules which makes it difficult for enzyme to act on them. देखिए जो बाइल जूस होता है ना, ये देखिए जो सबसे पहले फैट जो होता है ये बड़े-बड़े ग्लोब्यूल्स में प्रेजेंट होते हैं, तो बाइल जूस इस पे एक्ट करके क्या करता है, इसको छोटे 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 तोड़ देता है कि जो पेनक्रियाज में से जो भी एंजाइम आ रहे रिलीज हो रहे हैं वो उस पर अच्छे से इफेक्ट, इसके ऊपर अच्छे से एक्ट कर सके। देखिए bile salt break down into smaller globule, छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में तोड़ दिया है, increasing the efficiency of enzyme action. जो एंजाइम पेनक्रियाटिक या एलएटी रिलीज करता है वो इस पे अच्छे से वर्क कर सके। Okay, the pancreas secrete pancreatic juice which contain enzymes like trypsin for digestion protein and lipase for breaking down fat. देखिए मैंने आपको पहले बोला था एल ए टी, लाइपेज क्या करता है, ये आपका फैट को ब्रेक डाउन करता है, अमाइलेज स्टार्च को करता है, ट्रिप्सिन क्या करता है, ये प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है। आप ये हमेशा याद रखेंगे, अमाइलेज आपका NCERT में गिवन नहीं है, लेकिन अमाइलेज पीवाईक्यू आया हुआ है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लेंगे। ओके, देखिए हमने ऊपर माउथ में भी पढ़ा हुआ है, जो अमाइलेज होता है वो शुगर स्टार्च को किसमें कन्वर्ट करता है, ब्रोक डाउन शुगर में करता है। तो यही फॉर्म ये भी यहाँ पे भी अमाइलेज वही काम करता है। ओके, तो अब इसको ध्यान रखेंगे अमाइलेज। तो यहाँ पे ब्रोक डाउन हो गया, ट्रिप्सिन किसको करता है, डाइजेस्टिव प्रोटीन को करता है, एंड लाइपेज किसको ब्रोक डाउन करता है, फैट को करता है। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। अब हम आगे देखते हैं। The wall of the small intestine contain glands which secrete intestinally juice. देखिए जो वॉल होता है ना स्मॉल इंटेस्टाइन का, यहाँ पे एक ग्लैंड पाया जाता है, वो क्या रिलीज करता है, वो इंटेंशनली जूस को रिलीज करता है। तो जो एंजाइम प्रेजेंट होते हैं ना इसमें, जो जूस में, ये फाइनली कन्वर्ट करते हैं प्रोटीन को into amino acid, complex carbonate into glucose, and जो फैट होता है उसको फैटी एसिड में। देखिए ये सब कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है, इसको क्या कन्वर्ट कर दिया यहाँ पे, यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में ये हो गया सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट हो गया है। प्रोटीन को अमीनो एसिड में, मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, प्रोटीन को अमीनो एसिड में, कॉम्प्लेक्स कार्बोनेट को इनटू ग्लूकोज एंड फैट को फैटी एसिड में। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तभी हम लोग इसको क्या बोलते हैं, कंप्लीट डाइजेशन बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होते हैं ये क्या हो गए हैं, सिंपल में कन्वर्ट हो गए हैं। ओके, तो अब हम आगे देखते हैं।
Digested food is taken up by the wall of intestine. The inner lining of the small intestine has numerous finger like projection called villi. मतलब विलाई के बहुत फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं ऐसे ऐसे करके, okay, which increase the surface area for absorption. देखिए जो विलाई होता है ना, विलाई सबसे पहले क्या करता है, इंक्रीज करता है सरफेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन। अभी आपका यहाँ पे फूड आ गया है, ठीक है, तो विलाई सरफेस एरिया को बढ़ा देता है कि वहां पे बहुत अच्छे से आपके जो फूड में न्यूट्रिशंस है उसको एब्जॉर्ब कर सके, ओके। एंड विलाई कैसे होते हैं, इनके न्यूमरस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो आप इसको देख लेंगे, ओके, ठीक है। आगे देखते हैं, the villi are richly supplied with blood vessels. अभी जो विलाई होती है उनके पास बहुत सारे ब्लड वेसल होते हैं, which take the absorb food to each and every cell of body. अब देखिए विलाई के पास रिचली सप्लाइड ब्लड वेसल होते हैं जो कि एब्जॉर्ब करते हैं फूड को और हर एक एवरी सेल और बॉडी में पहुंचाते हैं उसको, ठीक है। जहां पे यूटिलाइज किया जाता है एनर्जी के लिए, building up new tissues and repairing for old tissues. तो आप इसको देख लेंगे, ठीक है। The unabsorbed food is sent to the large intestine where its wall absorb more water from this material. अब देखिए यहाँ पे क्या स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाई प्रेजेंट होता है, इसने फूड्स को तो फूड को यहाँ पे क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया है फूड में से मटेरियल को, हर चीज को, जितने भी न्यूट्रिशन है मटेरियल है यहाँ पे क्या एब्जॉर्ब हो गया, लेकिन अभी फूड में क्या वाटर बचा हुआ है, तो वाटर कहाँ होता है, वाटर जब आप लार्ज इंटेस्टाइन में जाते हैं तब यहाँ पे क्या आपका, तब यहाँ पे वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है, okay. The rest of material is remove from the body by by anus. अब एनएस के थ्रू जो रेस्ट जो वेस्ट मटेरियल होता है वो आपका निकल जाता है। अब जो एग्जिस्ट ऑफ मटेरियल है is regulated by the anus sphincter. अभी कितना वेस्ट निकलेगा कितना निकलेगा उसको रेगुलेट कौन करता है, एनएस स्फिंक्टर रेगुलेट करता है। अगर वही देखा जाए the exit of food from the stomach is regulated by sphincter muscles. तो आप ये दोनों को याद कर लेंगे। Thank you guys for watching the video and I hope आपको टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, बिकॉज मैंने हर एक पॉइंट को कवर करने की कोशिश की है। एंड अगर आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक के एमसीक्यू अटेम्प्ट करना है तो आप हमारे चैनल OnlyAiMers को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको बायो में प्रोवाइड कर दी जाएगी। ओके, चलो बाय।